देखिए शेरशाह की यहाँ पे बात हो रही है, कंट्रीब्यूशन ऑफ शेरशाह के बारे में हम लोग बात कर रहे थे। सराय दर चौकी ये सब जो शेरशाह ने बनाई थी उसके बारे में हमने बात कर लिया। आगे बात करते हैं ट्रेड एंड Commerce की। देखिए ट्रेड एंड Commerce को इंप्रूव करने के लिए शेरशाह ने बहुत कुछ किया और जो एक बड़ा मेजर रिफॉर्म्स था, अपने पूरे एम्पायर में शेरशाह ने ट्रेड रूट्स के हिसाब से केवल दो जगहों पे कस्टम ड्यूटी लगाने की ताकत दी। एक तो बंगाल और बिहार के बॉर्डर पे, जो गुड्स सी रूट से बंगाल के अंदर ट्रांसपोर्ट होते तो बंगाल और बिहार के बॉर्डर पे उनके ऊपर कस्टम्स ड्यूटी लगाई जाती थी। प्लस इंदस के पास कुछ पोस्ट बनाए गए थे, वेस्ट और सेंट्रल एशिया से आने वाले गुड्स के ऊपर थोड़ी बहुत कस्टम्स ड्यूटी लगाई जाती थी। उसके अलावा पूरे Sher Shah Suri के अंपायर में कहीं पे भी किसी भी प्रकार की कस्टम्स लगाना अलाउड नहीं था, ना ही फेरी में, ना ही किसी टाउन में, ना ही किसी रोड में। ओके, तो गुड्स के आने के समय और गुड्स के बिकने के समय, इन दोनों समय पे ही आप कह सकते हो कि ड्यूटी लगाई जाती थी, कस्टम्स ड्यूटी लगाई जाती थी Sher Shah Suri के राज में। प्लस यहाँ पे Sher Shah Suri ने एक और बात बहुत प्रॉपर तरीके से बोल दी थी। उसने अपने सारे के सारे गवर्नर्स को और अमील्स को ये स्ट्रिक्ट निर्देश जारी किए कि भाई आपके यहाँ से जो भी मर्चेंट्स और ट्रेवलर्स निकलते हैं उनको किसी भी प्रकार का हार्म नहीं होना चाहिए। तो किसी भी गवर्नर या किसी भी अमीर के इलाके से कोई भी मर्चेंट या ट्रेवलर निकल रहा है तो उसको किसी प्रकार का हार्म नहीं होगा। अगर मान लो गलती से किसी मर्चेंट की डेथ हो जाती है तो उस पर्टिकुलर इलाके का गवर्नर उसका सामान नहीं हड़प लेगा, ठीक है। शेख निजामी ने बताया है कि शेरशाह के समय पे एक नारा था, if a merchant should die in your country it is a perfidy to lay hands on his property. अगर कोई मर्चेंट मर गया है और उसके सामान के ऊपर कब्जा करने में आप घूम रहे हो तो ये पाप होगा, ये एक क्राइम होगा। प्लस शेरशाह ने जो लोकल विलेज हेडमैन होते थे, जिनको आप मुकादम बोलते थे, और जो लोकल लेवल पे जमींदार होते थे, उनको रिस्पॉन्सिबल बना दिया। किस चीज के लिए? मर्चेंट्स की सेफ्टी के लिए। तो अगर मर्चेंट किसी रोड से जा रहे हैं या किसी एक पर्टिकुलर जमींदार के इलाके से जा रहे हैं, वहां उनके खिलाफ कोई क्राइम हो जाता है, उनके ऊपर हमला हो जाता है, उनके गुड्स चुरा लिए जाते हैं, तो उस केस में मुकादम और जमींदार को रिस्पॉन्सिबल ठहराया जाएगा। फिर मुकादम और जमींदार की जिम्मेदारी होगी उन चोरों को, उन डाकुओं को ढूंढना जिन्होंने इस प्रकार की चोरी डाकू वगैरह की है, और अगर वो नहीं ढूंढ पाए तो उस केस में फिर मुकादम और जमींदार को सजा दी जाएगी। तो अब्बास सरवानी जो कि शेरशाह का हिस्टोरियन रहा है, इसने साफ साफ बोला कि भाई Sher Shah Suri के समय पे एक कमजोर बूढ़ी औरत जिसके जान में बिल्कुल भी ताकत नहीं है, वो अपने सर पे सोने की टोकरी भी लेके जा रही होगी ना, तो भी किसी रॉबर और डेकॉइट की हिम्मत नहीं पड़ेगी उसको लूटने की। क्योंकि Sher Shah Suri का जो क्राइम का रेजोल्यूशन का तरीका था वो बहुत ज्यादा हार्श था चोरों की तरफ। ये बात यहां बताई गई है। फिर Sher Shah Suri ने यहाँ पे बहुत सारे करेंसी रिफॉर्म्स किए जिससे Commerce का ग्रोथ हुआ, हैंडीक्राफ्ट्स का ग्रोथ हुआ। तो fine coins of gold, silver और कॉपर, यूनिफॉर्म स्टैंडर्ड्स के, इनको मिक्स्ड मेटल्स, देखिए पहले debased coins of mixed metal थे, उनकी जगह कॉइन्स ऑफ गोल्ड, सिल्वर और कॉपर को यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया।
जो सिल्वर का स्टैंडर्ड कॉइन बनाया Sher Shah Suri ने, वो उसके मरने के कई सौ साल बाद भी इस्तेमाल किया जाता रहा। फिक्स्ड स्टैंडर्ड्स और मेजर्स को all over the empire execute किया Sher Shah Suri ने, जिसने ट्रेड और Commerce में मदद की। आने वाले समय में अकबर Sher Shah Suri के बहुत सारे इन एडमिनिस्ट्रेटिव मेजर्स को इंप्लीमेंट करेगा। हालांकि दिल्ली सल्तनत के समय से जो Administration, एडमिनिस्ट्रेटिव डिवीजन्स चले आ रहे थे ना अंपायर में, उसको यहाँ पे डिस्टर्ब नहीं किया Sher Shah Suri ने। तो पहले क्या होता था कि विलेज, विलेज बहुत सारे विलेज मिला दिए तो एक परकदा, परगना बन गया, परगना बहुत सारे मिला दिए तो एक सरकार बन गया, सरकार बहुत सारे मिला दिए तो एक पूरी की पूरी प्रोविंस बन गई। तो परगना, सरकार, प्रोविंसेस ये सब वैसी ही थी। जो परगना था वो एक शिकदार के अंदर था। शिकदार क्या करता था? He looked after law and order and general administration. और मुंसिफ और अमील क्या करता था परगना में? लैंड रेवेन्यू के अकाउंट्स को देखा जाता था। अकाउंट्स को पर्शियन भाषा में भी मेंटेन किया जाता था और जो लोकल हिंदवी भाषा थी उसमें भी मेंटेन किया जाता था। परगना के ऊपर जैसे कि मैंने बताया शिख होता था, सरकार होता था, और इस शक और सरकार के जो लीडर है उसको आप शिकदार, ई शिकदरन या फौजदार भी कहते थे, या मुंसिफ ए मुंसिफान भी कहते थे। तो ये कुछ नए प्रकार के नाम थे। एडमिनिस्ट्रेटिव यूनिट्स थी परगना। परगना बहुत सारे विलेज मिलके बनता था। परगना बहुत सारे परगना मिला दो तो सरकार बनता था, बहुत सारे सरकार मिला दो तो प्रोविंसेस बनती थी। अब एक्चुअली में कितनी प्रोविंसेस थी इसके बारे में देखो ज्यादा जानकारी है नहीं, और ना ही ये प्रोविंशियल Administration कैसे होता था इसके बारे में जानकारी है। बट जानकारी ये है कि बहुत सारे गांव मिलके परगना बनाएंगे, बहुत सारे परगना मिलके शिक बनाएंगे या शिकदार मतलब या फिर सरकार बनाएंगे। परगना का हेड शिकदार होगा, सरकार का हेड आप कह सकते हो शिकदार, शिकदरन या फौजदार होगा। तो ये टाइटल्स उस समय पे दिए जाते थे। सबसे नीचे परगना, उसके ऊपर सबसे नीचे विलेजेस, उसके ऊपर परगना, उसके ऊपर सरकार, और सरकार के ऊपर प्रोविंसेस। प्रोविंसेस कितनी है इसके बारे में कोई क्लियर कट जानकारी नहीं है, और इन प्रोविंसेस में क्या पैटर्न है प्रोविंशियल Administration का इसके बारे में भी ज्यादा जानकारी नहीं है। आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन, अगर अब तक आपने इस चैनल को शेयर और सब्सक्राइब नहीं किया कर दीजिए। ज्वाइन बटन दबा के आप हेल्प कर सकते हैं, आपके ज्वाइन बटन दबाने से खासा मदद मिलती है, तो please click the join button. Instagram पे फॉलो कर लीजिए, Telegram group ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। कुछ जगहों पे हम लोग को रिटर्न रिकॉर्ड से ये पता चलता है कि जो प्रोविंशियल गवर्नर्स थे ये बहुत ज्यादा ताकतवर थे। अगर आप बंगाल जैसे इलाकों की बात करोगे तो वहां पे ट्राइबल चीफ्स के हाथों में बहुत सारी ताकत थी, वहां पे गवर्नर्स की ज्यादा ताकत नहीं थी। अब देखिए Sher Shah Suri के द्वारा अपॉइंटेड जो भी गवर्नर्स थे अब पूरे इलाकों में तो ना कंट्रोल कर पाएंगे, कितना बड़ा इलाका है। बहुत सारे तो ऐसे इलाके थे जहां पे इनके जो ऑफिशियल्स थे पहुंचे ही नहीं, गांव वाला इलाका है वहां पे ट्राइबल चीफ राज कर रहा है, समझ गए। फिर ये जो शेरशाह की Administration की मशीनरी थी वो बहुत सेंट्रलाइज थी।
देखिए सल्तनत पीरियड में भी जो Administration की मशीनरी थी वो सेंट्रलाइज थी। शेर शाह के समय पे भी जो सेंट ये मशीनरी थी Administration की सेंट्रलाइज थी। शेर शाह ने बहुत ज्यादा ताकत अपने मिनिस्टर्स के हाथ में नहीं दी। अब ये एक प्रॉब्लमेटिक चीज है। शेर शाह क्या करता था कि ज्यादातर डिसीजन मेकिंग पावर अपने पास ही रहता था। सुबह से लेकर रात तक वो काम करता रहता था। अक्सर कर वो अपनी कंट्री में, अपने इलाकों में घूमता रहता था लोगों के हालात जानने के लिए, और बहुत जबरदस्त हार्ड वर्किंग इंडिविजुअल्स था। लेकिन अब समझिए कितना बड़ा देश, इसका Administration अकेला एक आदमी नहीं कर सकता। आप सोच सकते हो कि मोदी जी अकेले पूरे देश के बारे में देख सकते हैं, कितनी बड़ी मिनिस्टर्स की टीम, ब्यूरोक्रेट्स की टीम उनके लिए काम करती थी। अकेले शेर शाह के लिए कुछ करना पॉसिबल नहीं था। शेर शाह को बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने मिनिस्टर्स को देनी चाहिए थी, बट मिनिस्टर्स को ताकत कम थी। तो अब इसमें होता यह है कि जब जब तक शेरशाह जैसा इंसान जिंदा है, जब तक इसके जैसा एफिशिएंट एडमिनिस्ट्रेटर जिंदा है, तब तक तो सेटअप चलता रहेगा। लेकिन जैसे ही शेरशाह मरेगा और कोई दूसरा बंदा गद्दी पर बैठेगा, वहीं प्रॉब्लम शुरू हो जाएगी। एक्सेसिव सेंट्रलाइजेशन की ये एक प्रॉब्लम होती है कि एक इंडिविजुअल के हाथ में अगर आपने जरूरत से ज्यादा ताकत दे दी और वो इंडिविजुअल हट गया तो पूरा का पूरा एम्पायर तहस नहस हो जाएगा। अच्छा, आगे बढ़ने से पहले वीडियो पे लाइक का बटन जरूर दबा देना दोस्तों, अगर भूल गए, और हो सके तो ज्वाइन बटन दबाइए। मैं बार बार ज्वाइन बटन दबाने को बोलता हूँ because that is specifically and very very helpful for me. Instagram पे फॉलो कर लीजिए, Telegram group ज्वाइन कर लीजिए, हर चीज का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। फिर Sher Shah Suri land revenue administration को भी बहुत इंपॉर्टेंस देता था। जब इनके फादर के पास जागीर थी उस समय पे भी बहुत सालों तक Administration का काम सीखा। फिर बिहार के रूलर का जब वो राइट हैंड था उस समय पे लिटरली Administration Sher Shah Suri के हाथ में था। तो हर लेवल पे लैंड रेवेन्यू सिस्टम कैसे काम करता है ये Sher Shah Suri को पता था। बहुत सारे कैपेबल टीम ऑफ एडमिनिस्ट्रेटर्स यहाँ पे Sher Shah Suri ने बैठा रखी थी पूरे के पूरे एंटायर सिस्टम को सही प्रकार से काम करने के लिए। ओके, जब लैंड प्रोड्यूस को कलेक्ट करने की बात आती थी, लैंड रेवेन्यू को कलेक्ट करने की बात आती थी, तो कोई गेस वर्क नहीं किया था। Sher Shah Suri ने जहां जहां पे भी एग्रीकल्चर किया जा रहा था वहां पे लैंड को नापा था और प्रोडक्टिविटी के हिसाब से सरकार के पास उस एग्रीकल्चरल क्रॉप का कितना परसेंट टैक्स जाएगा इस बात को फिक्स किया Sher Shah Suri ने। फिर लैंड को गुड, बैड और मिडलिंग, मतलब जो बहुत ज्यादा एफिशिएंट प्रोडक्टिविटी वाला लैंड है, कम प्रोडक्टिविटी वाला लैंड है, एवरेज प्रोडक्टिविटी वाला लैंड है, इनके ऊपर अलग अलग अमाउंट ऑफ टैक्स यहाँ पे पुटअप किया गया। पीजेंट्स को ये ऑप्शन दिया गया कि वो क्रॉप को बेच के कैश में भी टैक्स की पेमेंट कर सकते हैं या कि क्रॉप को भी कैश में दे सकते हैं, मतलब क्रॉप, क्रॉप को एज इट इज दे सकते हैं। तो किसी मान लो किस, किसान ने 100 किलो क्रॉप उगाई, अभी 100 किलो में से 33% या तो किसान ने क्रॉप ही दे दी या फिर क्रॉप को बेचने के बाद पैसे दे दिए। फिर आप देखेंगे कहां कहां पे एक किसान ने कितना एरिया सो कर रखा है, उसने कौन कौन सी क्रॉप्स को कल्टीवेट कर रखा है, एक पर्टिकुलर पीजेंट को कितना पैसा देना, उसने कितना पैसा दिया, ये सब एक पटे पे लिखा जाता था। किसी भी पीजेंट से कोई भी एक्स्ट्रा पैसा कोई नहीं ले सकता है, ठीक है भाई। तो ये सब चीजें प्रॉपर तरीके से यहाँ पे तय की गई थी। फ्लड्स और नेचुरल कैलेमिटीज के समय पे सरकारी हेल्प पाने के लिए एक सेस लगाया जाता था ढाई परसेंट का, ढाई सीयर्स का पर बीघा, ढाई सीयर्स पर बीघा उस समय की एक यूनिट थी, उसमें घुसने की जरूरत नहीं है। तो भाई ओवरऑल फेमिन वगैरह से बचने के लिए स्टेट की हेल्प लेने के लिए स्टेट क्या करता था कि समय समय से प्रति बीघा किसानों से थोड़ा बहुत टैक्स ले लिया करता था, जिससे जो स्टेट की ट्रेजरी है भरी रहे, और जब लोगों की मदद होगी तब यहाँ पे ओवरऑल सरकार मदद के लिए आएगी। और शेरशाह पीजेंट्री के वेलफेयर के लिए बहुत माना जाता था। उस समय पे क्या था, आबादी कम थी, इलाका बहुत ज्यादा था, और अगर उस बड़े इलाके में से लोग भाग गए तो वहां पे कोई किसान उगाने वाला नहीं बचेगा। आज की डेट जैसा नहीं है कि 140 करोड़ की आबादी हो रखी है, उस समय तो हार्डली 15-20 करोड़ की आबादी होगी इंडिया की, उससे भी बहुत कम होगी, हो सकता है 5-7 करोड़ ही हो। तो इतनी कम आबादी वाले इस देश में भाई बहुत बड़े इलाके में बहुत कम पीजेंट्स हैं, और ये जो बहुत कम पीजेंट्स हैं, अगर ये एक्सेसिव एक्सप्लॉयटेशन के चलते या इनको बहुत ज्यादा रूलर्स के एम्प्लॉयर्स के थ्रू परेशान किया जा रहा है तो ये जगह छोड़ के भाग जाएंगे, अपना विलेजेस छोड़ देंगे, और अगर इन्होंने विलेजेस अबेंडन कर दिए तो वहां पे एग्रीकल्चरल लैंड तबाह हो जाएंगे, उनको फिर से आप रिक्यूपरेट नहीं कर पाओगे। इसलिए स्पेसिफिकली यहाँ पे Sher Shah Suri कल्टीवेटर्स का और पीजेंट्स का बहुत ध्यान रखता था। उसको पता था कि अगर विलेजेस खाली हो गए और लोग ऑपरेशन की वजह से भाग गए तो विलेजेस को भरना मुश्किल हो जाएगा, एग्रीकल्चर को उस इलाके में फिर से उठाना मुश्किल हो जाएगा। फिर Sher Shah Suri ने एक स्ट्रांग Army बनाने के लिए बहुत सारे स्टेप लिए थे। तो पहले क्या था कि ट्राइबल चीफ्स अपने अपने इलाके में थोड़ा टैक्स वसूलते थे। इस बात को यहाँ पे Sher Shah Suri ने क्या किया, बंद करवा दिया। Sher Shah Suri ने बोला कि भाई कोई भी ट्राइबल चीफ किसी भी प्रकार की ट्राइबल लेवी नहीं देगा। जब भी सोल्जर्स को Sher Shah Suri की Army में रिक्रूट किया जाता था तो उनका एक डिस्क्रिप्टिव रोल, चेहरे के रिकॉर्ड को यहाँ पे मेंटेन किया जाता था। इस डिस्क्रिप्टिव रोल से होगा क्या कि आप ही एक, सो, एक ही सोल्जर को दो बार नहीं काउंट कर सकते। फिर जो हॉर्स होता था उस हॉर्स की रॉयल ब्रांडिंग होती थी, ओके, तो एक हायर क्वालिटी के हॉर्स के ऊपर ठप्पा लगा दिया जाता था, इंफीरियर क्वालिटी के हॉर्स के ऊपर कभी ठप्पा नहीं रखता था, ताकि Army की एफिशिएंसी कम ना हो। ये जो दाग ब्रांडिंग सिस्टम था ना, ये पहले अलाउद्दीन खिलजी भी इंप्लीमेंट कर चुका था। तो आप कह सकते हो कि Sher Shah Suri ने जो दाग ब्रांडिंग सिस्टम था इसको अलाउद्दीन खिलजी की मिलिट्री रिफॉर्म से बोरो किया है। फिर अगर Sher Shah Suri की पर्सनल Army की बात की जाए तो 1.5 लाख की कैवलरी थी, 25 की इन्फेंट्री थी, 5000 इसके पास एलिफेंट्स थे। अलग अलग देश के हिस्सों में उसने अपनी अपनी कैंटोनमेंट बना रखी थी। वहां पे एक सेना की बड़ी स्ट्रांग टुकड़ी को प्लेस कर रखा था, किसी भी जगह के रेबेलियन को ये टैकल कर सके, कहीं से भी अटैक को ये हैंडल कर सके। Justice को लेके शेरशाह का एम्फेसिस तगड़ा था। ओके, Justice, शेरशाह क्या बोलता था, Justice is the most excellent of religious rites and it is approved alike by the king of infidels and of the faithful.
He did not spare oppressors whether they were high nobles, men of his own tribe और रिलेशंस। देखिए, अगर किसी ने कुछ गलत किया है, वो भले ही रिश्तेदार क्यों ना हो Sher Shah Suri का, उसको Sher Shah Suri सजा देता था। Sher Shah Suri का ये बोलना था, चाहे उसका नोबल हो, उसकी ट्राइब का आदमी हो, अगर उसने गलती की है तो उसकी सजा देनी पड़ेगी, क्योंकि अगर आप Justice के मामले में किसी को फेवर करोगे तो जनता का भरोसा उठ जाएगा आपके ऊपर। जगह जगह पे काजी अपॉइंट कर रखे थे Sher Shah Suri ने, जो कि Justice को डिस्पेंस करते थे। विलेज पंचायत और जमींदार, इनको भी लिमिटेड बेसिस पे ताकत दी गई थी कि ये लोकल लेवल पे सिविल और क्रिमिनल केसेस को सॉल्व कर सके। Sher Shah Suri के बाद जो उसका बेटा था इस्लाम शाह, इसने Justice की प्रैक्टिसेस को थोड़ा और फॉर्मलाइज किया। इस्लाम शाह ने Justice से रिलेटेड लॉज को कोडिफाई किया, ओके, और समय समय पे इसने कुछ स्पेसिफिक सेट ऑफ पीपल को अपॉइंट किया ताकि इस्लामिक लॉ को डिकोड किया जा सके, इंटरप्रेट किया जा सके, क्योंकि अलग-अलग जो स्कॉलर्स होते थे वो जो रिलीजियस बुक थी कुरान और जो रिलीजियस मुस्लिम टेक्स्ट थे उनका इंटरप्रिटेशन अलग-अलग प्रकार से करते थे। तो यहाँ पे लॉज को कोडिफाई करना और इस्लामिक लॉ को इंटरप्रेट करना, इसके लिए कुछ ऐसे धर्मगुरु जो कि अपने अपने फील्ड में बहुत ऊंचे हों उनको अपॉइंट किया यहाँ पे इस्लाम शाह ने। इस्लाम शाह ने नोबल्स के प्रिविलेजेस और पावर्स को कम करने की कोशिश की, सोल्जर्स को कैश सर्विसेज देने की कोशिश की, लेकिन ज्यादातर जो इस्लाम शाह रेगुलेशंस और रिफॉर्म्स लेके आया था जो कि काफी अच्छे थे, वो उसकी मौत के साथ चले गए। तो Sher Shah Suri का अगर हम कैरियर देखें तो एक बात पता चलती है कि भाई no doubt he was a very remarkable figure. और कुछ हद तक Sher Shah Suri का जो बेटा था ना Islam Shah, he was also an efficient administrator. अपने बाप जितना नहीं था बट फिर भी वो था। एक जबरदस्त sound system of administration setup किया Sher Shah Suri ने पांच सालों में। जबरदस्त बिल्डर था वो। उसने अपना खुद का जो टॉम बनाया है ना सासाराम बिहार में अपनी लाइफ टाइम के दौरान, वो आर्किटेक्चर का एक मास्टरपीस है। अर्लियर स्टाइल ऑफ आर्किटेक्चर और आगे आने वाली स्टाइल के बीच में आप कह सकते हो खड़ा हुआ है ये Sher Shah Suri का जो टॉम है। फिर Sher Shah Suri ने नई सिटी भी बनाई थी दिल्ली में, यमुना के किनारे पे। आज की डेट में इस नई सिटी का केवल पुराना किला बचा हुआ है दिल्ली में, उसके अंदर एक मॉस्क भी है, अक्सर कर दिल्ली के लोग जानते ही होंगे। फिर शेरशाह लर्न मैन को पैट्रनाइज करता था, जो हिंदी के फाइन वर्क्स थे वो शेरशाह के समय पे, इनफैक्ट हिंदवी बोलना चाहिए, कोर आज वाली हिंदी नहीं है। तो जैसे कि मलिक मोहम्मद जायसी की पद्मावत, इसको कंप्लीट की गया था Sher Shah Suri के राज में। Sher Shah Suri को आप बायगॉट नहीं बोल सकते, एक ऐसा पर्सन नहीं बोल सकते कि जो धर्म के नाम पे अंधा था। ओके, उसकी सोशल और इकोनॉमिक पॉलिसी में बहुत ज्यादा धर्म धर्म नजर नहीं आता था। ना ही Sher Shah Suri और ना ही उसका बेटा इस्लाम शाह, ये उलामा की ज्यादा बातें नहीं मानते थे। हाँ, ये जो पूरन मतलब मल वाला जो इंसिडेंट हुआ था जिसमें पूरन मल और उसके जो एक हजार राजपूत जो पहचान वाले थे उनकी फैमिलीज को जो मार दिया गया था धोखे से, ये एक बस एग्जाम्पल है। ये एक ऐसा आप कह सकते हो धब्बा है Sher Shah Suri के कैरियर पे, जहां पे उसने उलामा और धर्म गुरु की बात को सुन के गलत स्टेप ले लिया। वैसे नॉर्मल अगर केसेस में धर्म के फील्ड में बहुत ज्यादा, Administration के फील्ड में धर्म गुरुओं की बहुत ज्यादा बात ना सुनते थे, नहीं सुनते थे Sher Shah Suri, नहीं उसका बेटा इस्लाम शाह। हालांकि ये भी बात सच है कि Sher Shah Suri हिंदुओं के प्रति बहुत ज्यादा लीनियंट नहीं था, ठीक है, मतलब ऐसा नहीं था कि उसने हिंदुओं को सारे राइट्स दे रखे हैं कि ठीक है भाई तुम अपने हिसाब से पूजा करो, तुम्हारे ऊपर रिलीजियस टैक्स नहीं लगेगा। जिजिया लगाया जाता था हिंदुओं के ऊपर, अपनी जो धर्मस्थल होते हैं ना हिंदुओं के, उनको विजिट करने के लिए, अपनी रिलीजियस प्रैक्टिसेस को करने के लिए हिंदुओं को अलग से टैक्स देना पड़ता था। तो इस प्रकार के टैक्सेस नहीं हटाए थे। हिंदुओं के प्रति कोई लिबरल नहीं था Sher Shah Suri, क्रूएल था, पूरनमल को माला भी था, लेकिन अलग से हिंदुओं के खिलाफ बहुत ज्यादा कुछ इसने नहीं किया। Administration में अगर बात की जाए तो Administration में आप देखोगे धर्म गुरुओं की बात नहीं सुनता था। वैसे वो एक रिलीजियस ही पर्सन था, कन्वर्जन वर्जन वगैरह सब कुछ हुए हैं, हल्के फुल्के टेम्पल वगैरह भी तोड़े गए हैं, जिजिया हिंदुओं के ऊपर से नहीं हटाया गया है, पूरनमल और उसके एसोसिएट्स को धोखे से यहाँ पे मारा गया। बट ओवरऑल आप कह सकते हो कि बहुत ज्यादा लिबरल नहीं था हिंदुओं की तरफ, और बहुत ज्यादा आप कह सकते हो कि रिस्ट्रिक्टिव भी नहीं था कि आंख बंद करके किसी को भी मार रहा है, किसी को भी काट रहा है। सूर की एक और खास बात थी सूरी डायनेस्टी की, कि यहाँ पे अफगान्स को एक्सेस इंपॉर्टेंस मिली, क्योंकि भाई Sher Shah Suri खुद एक अफगान था और अफगान सरदार के सपोर्ट के दम पे ये खड़ा हुआ था, तो रेस और ट्राइब के हिसाब से अपॉइंटमेंट करता था। ज्यादातर जो नोबल्स थे Sher Shah Suri के समय पे वो ज्यादा से ज्यादा अफ-, अफगान ही थे, तो Administration में अफगानों की चलती थी Sher Shah Suri के दौरान। ये जो ट्रेंड था ये केवल अकबर के समय पे ही आगे आने वाले समय में बदलेगा। तो अब हम अकबर में एंट्री मार रहे हैं, वीडियो को लाइक और शेयर किए बिना मत जाना, दोस्तों चैनल सब्सक्राइब कर लो और हो सके तो ज्वाइन बटन दबाओ, काफी हेल्प मिलती है। Have a great day friends, good bye, take care, ध्यान रखिए अपना।